नमस्कार, स्वागत है आपका हमारी खास पेशकश में। मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। जिम्मेदार वो शब्द है जो किसी व्यक्ति के महत्व को दर्शाता है। जिम्मेदार के ऊपर लोग भरोसा करते हैं, लेकिन जब महज अपने फायदे के लिए लोग जिम्मेदारी से बेईमानी की ओर जाने लगे तो व्यवस्था चरमराने लगती है और ऐसा ही हो रहा है। लेकिन एक जिम्मेदार मीडिया होने के नाते First India ने बीड़ा उठाया है ऐसे हर खेल का पर्दाफाश करने का जिसमें आम जन के हक पर डाका डाला जा रहा हो। इसी कड़ी में आज हम लेकर आए हैं ऑपरेशन सफेद कोट। ये ऑपरेशन जालोर के भीनमाल का है। First India के स्टिंग ऑपरेशन में एक ऐसे विभाग की पोल खुली है जिसे सभी बड़ी उम्मीद से देखते हैं। इस विभाग में तैनात जिम्मेदारों को लोगों की संवेदनाओं और परेशानियों से कोई सरोकार नहीं है, बस जेब भरनी चाहिए। वे धड़ल्ले से अपनी मनमानी कर रहे थे, लेकिन हमने खुलासा कर दिया। आइए आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं।
सरकारी वेतन लेने वालों ने किसकी सेवा की? जेबें भरने के लिए किसने गद्दारी की? लालच में फर्ज अदा करना भूल गए भगवान। First India के खुलासे से चौंक जाएगा राजस्थान। First India का बड़ा खुलासा, ऑपरेशन सफेद कोट। जालोर के भीनमाल में चिकित्सा महकमे में पर्दे के पीछे सबसे घिनौना खेल चल रहा है, जिसमें ऊपर से लेकर नीचे तक पूरा सिस्टम फेलियर है। मरीज इलाज के लिए सरकारी अस्पताल के चक्कर लगाते रहते हैं, लेकिन डॉक्टर साहब को जेबें भरने से फुर्सत मिले तब ना। लगता है कि डॉक्टर साहब के खर्चे सरकारी वेतन से पूरे नहीं होते, इसीलिए निजी अस्पतालों में ड्यूटी देते हैं और सरकारी अस्पताल को अनाथ छोड़ देते हैं। अपने इस स्टिंग ऑपरेशन में हम आपको सिलसिलेवार तरीके से सरकारी अस्पतालों की हकीकत दिखाएंगे। शुरुआत करेंगे ब्लॉक स्तर पर चिकित्सा सेवाओं की मॉनिटरिंग करने वाले BCMHO के साथ। सोचिए, जिस डॉक्टर पर पूरे विकासखंड की चिकित्सा सेवाओं की मॉनिटरिंग का जिम्मा हो, वो अपनी जिम्मेदारियां छोड़कर एक प्राइवेट हॉस्पिटल में प्रैक्टिस करता रहे तो फिर पूरे ब्लॉक में स्वास्थ्य सेवाएं कितनी बीमार होंगी। लेकिन दुर्भाग्य से यही हो रहा है जालोर जिले के भीनमाल में।
सीधे बात पर आते हैं। बीसीएमएचओ साहब का परिचय कराते हैं। नाम है डॉक्टर जुगमन चौधरी। डॉक्टर साहब सुबह 8 से 11 बजे तक ऑफिस में जैसे तैसे समय काटते हैं और फिर प्राइवेट अस्पताल में पहुंच जाते हैं कमाई करने। भले ही ब्लॉक भर के अस्पतालों में मरीज दर दर की ठोकरें खाते रहें, लेकिन First India ने डॉक्टर साहब के सफेद कोट के पीछे की काली हकीकत को सामने लाने का जिम्मा उठाया और उनका पीछा करते हुए जा पहुंचे उस अस्पताल में जहां डॉक्टर साहब प्रैक्टिस करते हैं। अस्पताल है राज हॉस्पिटल। हिडन कैमरा इसलिए ले जाना पड़ा क्योंकि जिस अस्पताल में बीसीएमएचओ प्रैक्टिस करते हों वहां जाहिर है अस्पताल में खासे मरीज आते होंगे और अस्पताल प्रबंधन मोटी कमाई करता होगा। ऐसे में अगर कोई उनकी हकीकत दिखाएगा तो वो कैसे बर्दाश्त करेंगे। लेकिन जो हकीकत सामने आई वो चौंकाने वाली थी। बीसीएमएचओ बाकायदा कुर्सी पर बैठकर मरीज देखते हैं। इसके लिए हमारे रिपोर्टर ने भी उनको अपने गले की समस्या दिखाई और डॉक्टर साहब ने बाकायदा पर्चा भी थमा दिया।
मेरे कहने से तो क्या होगा, पेशेंट कह देगा ऐसे चेक करो तो संभव नहीं है।
नहीं ठीक है नहीं नहीं, तरीका हर का अलग अलग होता है। अब पता नहीं आप लोगों ने कुछ अलग से सीखा हो तो हमें कुछ बता दे, हमें भी उसका पता तो चले।
नहीं नहीं सर, हमको अलग से तो क्या सीखे सर।
नहीं, कुछ बहुत कुछ रास्ता है हर आदमी के पास, नए नए कुछ जुगाड़ होते हैं, नए नए रास्ते होते हैं यार।
नहीं नहीं, जुगाड़ डॉक्टरी में कौन नहीं आते ना सर, डॉक्टरी अलग चीज़ है।
मैं पता नहीं आपको क्या बोलना है, पता ही नहीं चल रहा है।
नहीं, आप जो बोल रहे हैं सही है, आपका लॉजिक सही है, हम कहाँ कह रहे हैं कि आप गलत हैं।
इसी बातचीत में हमारे रिपोर्टर ने डॉक्टर साहब से पूछ लिया कि ऑफिस कब जाते हैं और प्राइवेट अस्पताल में कब बैठते हैं। सुनिए डॉक्टर साहब ने क्या बताया।
नॉर्मल जी खराब है, दे दो गोली, टैबलेट से हो जाए सही तो ठीक है, नहीं तो एक बार वापस चेक करा लेंगे और क्या। तो वहाँ कहाँ कितने बजे तक बैठते हैं ना?
कहाँ पर?
लो हाँ,
ऑफिस में। ऑफिस में मैं सुबह 11 बजे तक, नहीं 8 बजे से 11,
सुबह 10 से 11, 8 से 11। और यहाँ?
यहाँ फिर बाद में उसके बाद यहाँ रहता हूँ।
अब तक डॉक्टर साहब ने कारनामों को पर्दे के पीछे छिपाकर रखा था, लेकिन अब First India के कैमरे में डॉक्टर साहब के कारनामे कैद हो गए। भीनमाल के चिकित्सा महकमे के मुख्य ब्लॉक चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर जुगमल चौधरी सरकार से वेतन लेकर चिकित्सा महकमे की योजनाओं को आम जनता तक पहुंचाने को लेकर प्रभावी मॉनिटरिंग की जिम्मेदारी संभाल रहे, लेकिन ब्लॉक सीएमएचओ विभाग में कार्यरत कार्मिकों को दौरे की जानकारी देकर भीनमाल शहर में निजी अस्पताल में सुबह से लेकर शाम तक ड्यूटी देते हैं। जब चिकित्सा विभाग भीनमाल के मुखिया निजी अस्पताल में ड्यूटी दे रहे हों, सरकारी अस्पताल का क्या हाल होगा। लेकिन ये तो बस शुरुआत है। इलाके में चिकित्सा सेवाओं की हालत बेहद खराब है और ऊपर से नीचे तक कौन कौन अपनी जिम्मेदारी से गद्दारी कर रहा है, दिखाएंगे आगे। आप बने रहिए First India News के साथ। First India News के लिए जालोर से लूणाराम दर्जी की रिपोर्ट।
जालोर के भीनमाल में ब्लॉक सीएमएचओ का First India के स्टिंग ऑपरेशन में बड़ा खुलासा होने के बाद First India ने सरकारी अस्पताल का भी स्टिंग ऑपरेशन किया। First India के स्टिंग ऑपरेशन में सरकारी अस्पताल बीमार नजर आया। मरीज छटपटाते दिखे और तीमारदार हैरान परेशान, लेकिन जिम्मेदार कहां थे, देखना चाहते हैं तो ये रिपोर्ट देखिए।
जालोर के भीनमाल में ब्लॉक सीएमएचओ डॉक्टर जुगमल चौधरी के कारनामों को लेकर First India ने स्टिंग ऑपरेशन में बड़ा खुलासा करने के बाद टीम सरकारी अस्पताल में दाखिल हुई। जैसे ही First India की टीम खुफिया कैमरे के साथ अस्पताल पहुंची तो मरीजों की चारों ओर भीड़ ही भीड़ लगी थी। मरीजों से First India ने जानना चाहा कि आखिर भीड़ क्यों लगी है। पता चला डॉक्टरों के चैम्बर समय होने के बाद भी खाली पड़े हैं, चैम्बर से डॉक्टर्स गायब हैं। इतना ही नहीं, एक गंभीर मरीज भी वहां छटपटा रहा था। जानकारी मिली कि उसने जहर का सेवन कर लिया है। जाहिर है मामला गंभीर था, किसी की जान का सवाल था, लेकिन जिन्हें जेब भरने की फिक्र हो उनसे किसी की जान की फिक्र की उम्मीद रखना बेमानी है। अस्पताल के प्रभारी डॉक्टर MM जांगिड़ के चैम्बर में पहुंचे तो चैम्बर में 5:30 से भी ज्यादा का समय हो चुका था, लेकिन डॉक्टर साहब चैम्बर से गायब थे। इमरजेंसी कक्ष में कार्यरत नर्सिंग स्टाफ गोलमोल जवाब देता रहा।
जहांगीर साहब कहाँ गए?
सबको पता नहीं।
नहीं तो कौन सा रूम है उनका? तो रूम में तो नहीं है, उधर तो कह रहे हैं कि वहाँ गए नवकार में। हाँ,
पता नहीं, अभी 5 बजे ओपीडी खुलने का टाइम है,
कभी खुले ही नहीं है।
तो आप बात कर लो साहब से क्या कहते हैं, या फिर हमारे वो आए अम्बालाल जी, उनसे बात कर लेना। अभी जो आएंगे
मैं कहना चाह रहा हूँ ये मरीज है, इसने क्या पॉइजन पिया है? तो जरूरत किसकी है? डॉक्टर की है।
हाँ बस
डॉक्टर कहाँ है?
डॉक्टर देखे गए सर?
गए कहाँ हैं? हॉस्पिटल में उपलब्ध होना चाहिए नहीं चाहिए?
इधर तो चाहिए ना।
सही बात है, हाँ सही बात है हमारी बात। मरीज है, आदमी मर जाएगा बेचारा।
हमारी बात ऐसी है, ये केनो पड़े केनो वही तो पूछो रे डॉक्टर आया कोई है कितने टाइम के अंदर नहीं
कितना टाइम हुआ इसको?
लगभग 12 बजे के बाद एम्बुलेंस में लाया था, 1 बजे इधर आया था।
1 बजे से भर्ती है। क्या नाम आपका?
अम्बाड़ा।
ये मरीज आया हुआ है, कितने घंटे से यहाँ भर्ती है?
ये हमारे डे ड्यूटी में हेमराज जी हैं। मैं तो अभी जस्ट आया हूँ आपके सामने जस्ट 5 बजे।
अभी आपका आने का समय कितने बजे का है? टाइम क्या हुआ है?
मैं तो अभी कभी आया हूँ, यहाँ आके खोला है 3 नंबर 5 नंबर।
कभी कहाँ है? आप उधर से आ रहे थे, हमने देखा था आपको, बाबूजी ने आवाज़ दी है।
हाँ फिर
कभी से क्या है?
हाँ?
कभी से क्या है?
अरे कभी मैं सा आ गया हूँ, ये 3 नंबर खोला, ये 4 नंबर खोला, अभी मैं आया हूँ।
तो अब इसका इलाज कौन कर रहा है?
यह भी ये डॉक्टर साहब देख के गए, डॉक्टर जहांगीर साहब गए ना, देख के
इलाज कौन कर रहा है? देख के कहाँ गए? कहाँ गए कहाँ?
देख के कहाँ गए?
कहाँ गए?
हॉस्पिटल में होना चाहिए, मरीज मर रहा है हॉस्पिटल में होना चाहिए, बाहर होना चाहिए। देख के गए, देख के कहाँ गए?
हाँ, देख के गए।
ऐसा इमरजेंसी मरीज है, इसको तो अभी जरूरत है या नहीं है?
अस्पताल प्रभारी के चैम्बर के बाहर खड़ी एक कर्मचारी ने डॉक्टर साहब के कारनामे की पूरी पोल खोल दी। अस्पताल की चपरासी ने बड़ा खुलासा करते हुए कहा, अस्पताल प्रभारी डॉक्टर MM जांगिड़ निजी अस्पताल में किसी मरीज के उपचार के लिए गए हुए हैं।
आवे आवे आवे।
कितने बजे आप टाइम है?
हाँ, दूसरे टाइम कोई इमरजेंसी गया ऑपरेशन में आवे हमारे तो नौकार में हमारा इमरजेंसी ऑपरेशन।
टाइम कितने बजे है? कई जगह ऑपरेशन है? नवकार में?
हाँ, अरे बेहोश करवा गया है कोई।
नवकार बेहोश करवा गया है।
हाँ नहीं इमरजेंसी
क्या डॉक्टर बैठ है? नहीं, डॉक्टर क्या बे नाम कहूँ?
जहांगीर साहब
जहांगीर साहब।
जहांगीर साहब पासा आया रहा है परबारी भी वही है मैं।
हटे
हाँ वहाँ तो पास रद्द हुई थी ना ट्रांसफर।
आप रे
मार तो कोई काम है। नवकार हॉस्पिटल गया है?
हमारा आवे आधा घंटा में आवा मैं सुई ना कोई इमरजेंसी इमरजेंसी को बोले तो डिलीवरी कोई कोई करनी, सीजर करना भाई तो बेहोश करवा इंजेक्शन मारो पड़े ना।
थोड़ा रोज जाए सिर्फ इमरजेंसी। ओ यो ने वो जानकारी यो ने।
ये हालात सिर्फ प्रभारी डॉक्टर जांगिड़ के ही नहीं थे, अन्य डॉक्टर्स के चैम्बर में भी डॉक्टर समय होने के बाद भी नहीं पहुंचे, जबकि मरीजों की भीड़ डॉक्टर्स के चैम्बर से लेकर पूरे अस्पताल परिसर में नजर आ रही थी। First India के स्टिंग ऑपरेशन में सरकारी अस्पताल की सच्चाई सामने आ चुकी है। भगवान कहे जाने वाले सरकारी अस्पताल के डॉक्टर किस कदर किस हद तक गिर सकते हैं, ये इसकी एक बानगी है। अब देखना होगा कि ऐसे लापरवाह डॉक्टर्स के खिलाफ कब कलेक्टर, मुख्य चिकित्सा अधिकारी से लेकर सरकार में बैठे चिकित्सा मंत्री तक कब तक कार्रवाई करते हैं। Lunaram Darji, first India news, Jalore.
स्वास्थ्य विभाग वाकई बीमार है। डॉक्टर जेबें भरने में मशगूल है, मरीज इलाज के लिए भटकने को मजबूर है। जिम्मेदार मौन है तो सुनेगा कौन? हमारे जालौर संवाददाता लूणाराम ने एक एक कर इन सभी अस्पतालों के हर तह को खंगाला है और सच्चाई आपके सामने लाए हैं। आइए इस दर्दनाक हकीकत से आपको भी रूबरू कराते हैं।
जालोर के भीनमाल सरकारी अस्पताल के हाल बदतर है। 5 बजे शाम को डॉक्टर पहुंचने का समय हो चुका है, समय अधिक जा चुका है, लेकिन अभी भी कई डॉक्टरों के चैम्बर खाली है। यहाँ पर मरीजों की भारी भीड़ है। आप स्थिति देख पा रहे होंगे, बड़ी संख्या में मरीज बेचारे लाइन में खड़े हैं, लेकिन इन्हें चेकअप करने वाला कोई नहीं है। हम एक एक चैम्बर में जाके आज यहाँ के हालात दिखाएंगे। First India ने यहाँ पर पूरा स्टिंग ऑपरेशन किया है और स्टिंग ऑपरेशन में डॉक्टर नदारद है, चैम्बर खाली पड़े हैं, डॉक्टर अंदर नहीं है और लोग इंतजार कर रहे हैं। आप देख पा रहे होंगे स्थिति। MM जांगिड़ यहाँ के प्रभारी है, लेकिन प्रभारी साहब खुद नहीं पहुंचे। देखिए कुर्सी खाली पड़ी है, प्रभारी साहब खुद नहीं पहुंचे हैं। MM जांगिड़ डॉक्टर साहब हैं जो यहाँ के प्रभारी भी हैं, लेकिन डॉक्टर साहब खुद नहीं पहुंचे। 5 बजे उनसे टेलीफोन पर बात हुई, लेकिन वो उनका ये कहना है कि वो देर से गए थे, इसलिए वो अभी तक यहाँ पर नहीं पहुँचे हैं, वो देरी से आएंगे। समय ज़्यादा हो चुका है, लेकिन अभी तक आप घड़ी देख रहे हैं, डॉक्टर साहब के खुद के चैम्बर में घड़ी लगी हुई है और घड़ी में आप देख पा रहे होंगे 5:30 से ज़्यादा समय हो चुका है, लेकिन डॉक्टर साहब अभी तक नहीं पहुँचे हैं। ये स्थिति है यहाँ के अस्पताल की, यहाँ के मरीजों की स्थिति आप देख पा रहे होंगे। लगातार भारी भीड़ है, डॉक्टर साहब नहीं है। ये स्थिति है यहाँ के मरीजों की, आप देख पा रहे होंगे। मैं बाहर की स्थिति और बताने की कोशिश करूंगा, मरीजों की स्थिति बताने की कोशिश करूंगा कि आप देख पा रहे होंगे ये बेचारे मरीज कितने घंटे से यहाँ पर हैं, लेकिन इनका सुनने वाला कोई नहीं है। आप कितनी देर से यहाँ पर हैं?
आधे घंटे से।
आप कितनी देर से यहाँ पे हैं?
आधा घंटा।
आप कितनी देर से हैं?
आधा घंटा।
लोग इतनी देर से, आधे घंटे से भी अधिक समय हो गया है। यहाँ MM जांगिड़ डॉक्टर हैं जो यहाँ के प्रभारी हैं, उनके चैम्बर के बाहर खड़े हैं, लेकिन आप स्थिति देख पा रहे होंगे, लगातार भीड़ को दिखाने की कोशिश करेंगे। ये वो मरीजों की भीड़ है जिनको देखने वाला कोई नहीं है। देखिए कोई नहीं है। डॉक्टर नेमीचंद सिंघवी डॉक्टर साहब नहीं है। आप देख पा रहे होंगे डॉक्टर साहब की वो स्थिति है, डॉक्टर साहब नहीं है, डॉक्टर साहब नहीं है। दिखाने की कोशिश करेंगे, ताला लगा हुआ है, सोनोग्राफी कक्ष है, डॉक्टर नेमीचंद सिंघवी यहाँ पर बैठते हैं, लेकिन वो यहाँ पे है नहीं। और आपको और भी आगे की स्थिति दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। आप देख पा रहे होंगे, आप देख पा रहे होंगे यहाँ की स्थिति बतलाने की कोशिश कर रहे हैं। लगातार चैम्बर खाली है, डॉक्टर गायब हैं, डॉक्टर साहब को कोई समय पर पहुंचने की पाबंदी नहीं है। सर, कितने डॉक्टर यहाँ पे पहुंचे हैं समय पे?
यहाँ पर समय पे है, 3 जने हैं, 3 जने समय पर पहुँच।
नहीं, पास वाले चैम्बर में MM जांगिड़ साहब यहाँ के प्रभारी हैं, गायब है। एक मरीज पॉइजन खा के आया है, पिछले 1.5 घंटे से तड़प रहा है, लेकिन डॉक्टर साहब नहीं है।
जहांगीर साहब होंगे, आगे होंगे, वो हो सकता है
अभी हम उन्हीं के चैम्बर से पिछले 1 घंटे में हमने इस हॉस्पिटल का स्टिंग ऑपरेशन किया है, लेकिन स्टिंग ऑपरेशन में ये खुल के आया है कि हॉस्पिटल में एक भी चैम्बर में डॉक्टर पहले नहीं थे।
नहीं, 5 बजे सब पहुँच गए। हो सकता है इमरजेंसी में जहांगीर साहब कहीं देखने चले गए होंगे, बाकी 5 बजे सब आ गए थे।
लेकिन इमरजेंसी कहाँ पे? नटवर एक प्राइवेट हॉस्पिटल है, वहाँ पे इमरजेंसी है।
वार्ड में कहीं देखने गए होंगे या कोई पहुँचने का केस आया हुआ वार्ड में गए होंगे, बाकी सब आ गए थे समय पर। ऐसा कोई
ममता जांगिड़ भी नहीं पहुंची अभी तक।
पूछना पड़ेगा, जहांगीर साहब भी बता सकते हैं, इंचार्ज नहीं पूछा। मैं तो मेरा चैम्बर में बैठा हूँ आगे समय पर।
तो आप देख पा रहे होंगे, जहांगीर साहब भी बता सकते हैं, वो प्रभारी है, लेकिन स्थिति आप देख पा रहे होंगे कि ऐसी स्थिति है, मरीज बेचारे परेशान हो रहे हैं, लेकिन मरीजों की सुनने वाला कोई नहीं है, मरीजों की सुनने वाला कोई नहीं है, मरीज परेशान। और आपको हम तस्वीरें सीधे बता रहे हैं कि किस तरीके से लापरवाही की हद हो गई है। लापरवाही की हद। ये मरीज कितनी देर से यहाँ पे था, लेकिन डॉक्टर साहब नहीं थे यहाँ पे पहले। डॉक्टर साहब आप हैं? सर कितनी देर पहले पहुँचे?
अभी पहुंचा हूँ।
सर देरी से कारण?
नहीं, मैं 3 बजे देख के गया हूँ इसको, 3-4 बजे। उसके बाद वीसी में चला गया।
लेकिन यहाँ तो हमें बताया गया स्टिंग ऑपरेशन में खुलासा हुआ है कि आप प्राइवेट हॉस्पिटल में थे।
बिल्कुल वीसी में था मैं और इसको देख के गया हूँ 3 बजे।
लेकिन लगातार सब डॉक्टरों के चैम्बर खाली पड़े हैं, ममता जांगीड़ नहीं है, सब कुछ, ऐसी क्या स्थिति है?
मेरी बात सुनो, एक डॉक्टर छुट्टी पे है, ठीक है, एक एनसीडी कैंप में गया हुआ है, सब बात है।
हमने आपसे फ़ोन पे बात की थी, आपने क्या जवाब दिया था?
क्या दिया था मैंने कहा 3 बजे मैं गया हूँ, मैं अभी आ रहा हूँ थोड़ी देर।
आप देरी से पहुंचते हैं, इसका मतलब ये हो गया कि डॉक्टर बेचारा मरीज तड़पता रहे, आपका समय नहीं होगा नहीं आएंगे।
मैं देख के गया हूँ भाई, 1-2 घंटे बैठा हूँ इसके लिए यहाँ पर।
नहीं तो मरीज के लिए तो डॉक्टर कितनी देर भी बैठे कम है ना। मरीज की स्थिति बहुत क्रिटिकल है, हम खुद देख रहे थे। हमने यहाँ पे सब कंप्यूटर से बात करने की कोशिश की है। सर हम कितनी देर पहले आए थे?
आधा घंटा पहले।
हम आए तब डॉक्टर साहब नहीं थे,
हाँ, पर मैंने जवाब दिया था कि डॉक्टर साहब देख के गए हैं।
लेकिन डॉक्टर साहब यहाँ उपलब्ध नहीं थे।
मैंने भी आपको यही कहा था कि डॉक्टर साहब देख के गए हैं और काफ़ी काफ़ी देर तक यहाँ बैठे थे।
हम लोग 5 बजे के बाद आए, डॉक्टर साहब नहीं थे। तो हम लोग ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि हम जब पहुंचे थे तब डॉक्टर साहब नहीं थे। अब भले जवाब कुछ भी हो, लेकिन अपने आप में बड़ी लापरवाही है जो उजागर होती है और अपने आप में चिकित्सा विभाग महकमा इसकी जांच करेगा और उसको जवाब देना पड़ेगा कि आखिर जो भगवान कहे जाते हैं डॉक्टर, उनकी लापरवाही हद क्यों हो रही है। Lunaram, first India news, Jalore.
Break के बाद बढ़ते आगे और अब सवाल ये था कि जब ब्लॉक सीएमएचओ निजी अस्पताल में ड्यूटी देते हैं तो निजी अस्पताल में सरकार की भामाशाह योजना का क्या हाल होगा। यकीन मानिए तस्वीर हैरतअंगेज है। लाभार्थियों को सरकारी योजनाओं का लाभ लेने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाना पड़ता है और प्राइवेट अस्पताल अपनी जेबें गर्म करने के लिए लोगों को कैसे लूटते हैं, ये जानने के लिए ये रिपोर्ट देखिए।
भीनमाल में चिकित्सा विभाग की लापरवाही तो उजागर हो चुकी थी, लेकिन सरकारी योजनाओं की हकीकत सामने आनी थी। प्रदेश में जिस योजना के द्वारा आर्थिक रूप से कमजोर लोगों को फ्री इलाज की सुविधा दी जाती है, दरअसल उसकी हकीकत कड़वी है। जालोर के भीनमाल में चिकित्सा महकमे की सच्चाई सामने आने के बाद First India टीम ने भामाशाह योजना का सच जानने की कोशिश की। ब्लॉक सीएमएचओ डॉक्टर जोगमल चौधरी जिस निजी अस्पताल में ड्यूटी देते पाए गए थे, उसी अस्पताल में इस योजना को लेकर कोई गंभीरता नजर नहीं आई। इसके लिए हमारे रिपोर्टर ने अस्पताल से भामाशाह योजना के तहत प्रसव कराने को लेकर जानकारी मांगी, लेकिन कार्मिकों ने पास में चैम्बर में बैठे डॉक्टर साहब से मिलने को कहा। कुर्सी पर बैठे डॉक्टर से जब हमने भामाशाह योजना के तहत प्रसव कराने की जानकारी मांगी तो भामाशाह योजना में पूरी तरह निःशुल्क प्रसव कराया जाएगा और मरीजों से कोई वसूली नहीं होगी, इसकी कोई गारंटी नहीं मिली। इतना ही नहीं, राज हॉस्पिटल में कार्यरत डॉक्टर और कार्मिक ने साफ कहा कि पहले मरीज को भर्ती कीजिए, फिर इंजेक्शन और दवाई सहित कई अन्य खर्चे देने होंगे। First India की टीम ने भामाशाह योजना से निःशुल्क प्रसव कराने की बात कही तो डॉक्टर के पास ही कुर्सी पर बैठे अस्पताल के कार्मिक ने कहा, निःशुल्क प्रसव कराना हो तो सरकारी अस्पताल जाइए, जहां पर एक भी पैसा खर्च नहीं होगा। First India टीम लगातार सवाल पूछकर डॉक्टर और अस्पताल के कार्मिक से जानना चाह रही थी कि क्या भामाशाह योजना के तहत भामाशाह कार्ड होने के बाद भी निःशुल्क प्रसव होगा या नहीं, लेकिन डॉक्टर और कार्मिक ने साफ कह दिया कि पहले मरीज को भर्ती कीजिए, उसके बाद भामाशाह योजना में प्रसव होने के बाद भी अन्य राशि अस्पताल द्वारा वसूली जाएगी।
चेक कराना था तो एक बार वो मैं तो भीनमाल से
हाँ, कौन से गांव से? नहीं, ये भी भीनमाल के ही पेशेंट।
नहीं, वो गांव से आ रहे हैं,
कौन से गांव से?
दासपा के पास में है।
10 बार। ठीक है, तो लेकर आ जाओ, देख लेंगे।
तो बता देना, बोल देना कि लेके आए ये आधार कार्ड और भामाशाह कार्ड दोनों।
पहले ही बोलना।
नहीं वो लेके तो आ रहे हैं, लेकिन उन्होंने वो क्या 2-4 हज़ार रुपये ऊपर हो जाते हैं, हर जगह होते हैं, ज़्यादा नहीं हो तो यहाँ है, नहीं तो वो
हाँ
नहीं
गरीब है इसलिए भी।
भाई, मामूली जैसे कोई दवाई ववाई कुछ ज़्यादा इंजेक्शन कुछ लगे तो चार्ज होता है, नहीं तो डिलीवरी अंदर का कोई चार्ज नहीं है। हॉस्पिटल का 1% भी नहीं है चार्ज।
नहीं वो आपके हिसाब से नहीं, वो तो मैं समझ गया, लेकिन जैसे मेडिसिन मंगवाना या छोटा मोटा हो ना तो पहले से अपन कह रखते हैं ना कि भाई
हाँ, वो बोल देंगे, आएंगे तो देख लेंगे क्या है क्या नहीं, ठीक।
वो तो पहले कहेंगे तो ही वो आएंगे, नहीं तो आपको ही पता है लोगों 10 बार तो पूछते हैं फ़ोन करके।
तो सबसे बढ़िया तो गवर्नमेंट में मिलो ना, कोई चार्ज नहीं है, रुपये नहीं लगे।
हाँ,
ये
आपके यहाँ भामाशाह है इसलिए पूछ रहे हैं सर।
नहीं, भामाशाह तो है तो मैं बोल रहा हूँ ना, जो बिल्कुल चार्ज नहीं लेना है तो कि वो भाई।
अरे सर बिल्कुल का नहीं कह रहे हैं आप,
हाँ
वो लेकर आ
अंदाज
भाई एक
जाना, देख लेंगे एक
मेरी
वो उसको
बार।
बात तो आइडिया कि सर 2-3 हज़ार रुपये एक्स्ट्रा हो
आइडिया बता दे बोल जैसे कि भाई
हाँ, वो पेशेंट
सकते हैं, अच्छा होगा तो यूँ अच्छा होने
भाई, चाय
लेकर आ जाना,
के लिए।
पानी खाना वही खर्चा होता है यार, 3 दिन रहेंगे तो।
अरे वो तो मैं समझ गया सर, चाय पानी खर्चा,
हाँ
पेशेंट लेकर आना, एक बार देख लेंगे।
इंजेक्शन है, मेडिसिन है डॉक्टर साहब, मेडिसिन है, इंजेक्शन है, चाय पानी है, वो कोई बात नहीं है, लेकिन
हाँ, फिर इसके खून वून कितना है क्या है। हाँ
तो वही होगा, दूसरा अंदर नहीं।
अपने एक अंदाज है ना तो 3-4 हज़ार रुपये हम इतना एक्स्ट्रा हो जाएगा उस हिसाब से।
ठीक है, मरीज आने तो एक बार देख लेंगे, उसके बाद में ही बता सकते हैं क्या है, कितना है, क्या नहीं, ब्लड ब्लड कम है क्या है, सब देख के फिर एडमिट करेंगे तभी मैडम बताएंगे। ठीक है। हाँ, पहले से मैं आपको क्या बताऊँ, कुछ बता ही नहीं सकता।
बराबर ठीक, ओके सर।
पेशेंट तो आने दो, ठीक है।
हाँ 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 ठीक है। ओ
राज हॉस्पिटल के बाद हमारी टीम ने शहर के कृष्णा निजी हॉस्पिटल का रुख किया। यहां भी भामाशाह योजना को लेकर किए जा रहे बर्ताव की असलियत सामने आ गई। कृष्णा अस्पताल में भामाशाह योजना बंद करने की जानकारी दी गई, जबकि अस्पताल के अंदर भामाशाह योजना का बड़ा बोर्ड लगा हुआ था।
डिलीवरी पेशेंट है वन्ने लावणो तो भामाशाह में वन्ने इलाज नहीं।
हाँ, भामाशाह बंद, भामाशाह।
कहाँ कारण बंद बंद की करो
हाँ, वो गवर्नमेंट की बंद आ गई थी,
मतलब
घना ही गया बटे जयपुर मीटिंग में जाए ना यहाँ।
नहीं, ये सिर्फ आप हॉस्पिटल नहीं है या
काफ़ी नहीं है, काफ़ी अस्पताल नहीं है।
आपके हॉस्पिटल को नहीं रखा?
हाँ, हमारा था ही पहले तो ऑलरेडी था, फिर बीच में बंद हो गया।
आपका हॉस्पिटल नहीं है, ठीक है।
बराबर,
पैसे आने बंद हो गए, तो वहाँ गए, बहुत पैसे बाकी है अभी, कोई सुनवाई करता नहीं।
बराबर।
जयपुर जाके आए,
नहीं तो अभी आपका भामाशाह में है या नहीं है?
अभी नहीं है।
कैसे नहीं है? आप ठीक है, पैसे बाकी है वो तो मैं समझ गया, लेकिन आप इलाज भी इलाज वहाँ से यस है या नहीं है?
हाँ अब ऐसा है, नहीं नहीं नहीं, अब हम एंट्री दर्ज ही नहीं करते हैं। भामाशाह में ट्रीटमेंट ही नहीं, इसकी वजह है ना, आगे का पैसा आएगा तो करेंगे, कैसे करेंगे?
जाहिर है भीनमाल में चिकित्सा महकमा पूरी तरह बीमार हो चुका है, जिसे सुधारना बहुत जरूरी है। First India के स्टिंग ऑपरेशन में भामाशाह योजना को लेकर निजी अस्पतालों में की जा रही वसूली का भी बड़ा खुलासा सामने आया है। अब देखना होगा कि मुख्य चिकित्सा अधिकारी और चिकित्सा महकमे के उच्च अधिकारी कब तक कार्रवाई करते हैं। Lunaram Darji, first India news, Jalore.
और चलिए इसी के साथ दीजिए इजाजत, नमस्कार।